दोस्तों, इस वीडियो में आज हम बताएंगे murcury अर्थात बुध ग्रह के बारे में। तो murcury का अर्थ क्या होता है? murcury हमारे सौरमंडल के आठ ग्रहों में से एक है। इसे हिंदी में बुध ग्रह के नाम से भी जानते हैं। यह ग्रह सूर्य के सबसे पास है। बुध को व्यापार और यात्रा का देवता कहा जाता है। कुछ पश्चिमी मान्यताओं के अनुसार बुध को संदेशवाहक देवता भी कहा जाता है, क्योंकि सूर्य के सबसे निकट होने के कारण बुध अपना एक चक्कर मात्र अठासी दिन में पूरा कर लेता है। देखने में यह चंद्रमा के जैसा वीरान व निर्जीव दिखाई देता है। murcury को धरती से सूर्यास्त और सूर्योदय के समय देखा जा सकता है, हालांकि इसे दोपहर में नहीं देखा जा सकता है। अब बात करते हैं बुध ग्रह की संरचना के बारे में। इसका स्ट्रक्चर कैसा है? बुध ग्रह की बनावट काफ़ी सख्त और भारी है। यह चट्टानी ग्रह हमारे सौरमंडल में सबसे छोटा ग्रह है, परंतु इसका घनत्व लगभग पृथ्वी के समान है। यह ग्रह लगभग सत्तर परसेंट धातु और तीस परसेंट सिलिकेट और अन्य पदार्थों से बना हुआ है। इसका क्षेत्रफल लगभग सात दशमलव अड़तालीस करोड़ वर्ग किलोमीटर है। बुध का कोर उसके आयतन का लगभग बयालीस परसेंट स्थान घेरता है, जो कि अन्य ग्रहों की तुलना में काफ़ी अधिक है, जबकि पृथ्वी का कोर अपने आयतन का मात्र सत्रह परसेंट स्थान घेरता है। इसकी बाहरी परत तीन सौ किलोमीटर तक मोटी है, जबकि इसकी बीच की परत पाँच सौ से सात सौ किलोमीटर तक मोटी है। इसका बयालीस परसेंट कोर भीतर द्रवित रूप में उपस्थित है। बुध ग्रह का वातावरण कैसा है? How is the atmosphere of Mercury? जैसा कि हमने आपको बताया है कि murcury सूर्य के सबसे पास का ग्रह है, इसी कारण इसका तापमान बहुत गर्म है। ज़्यादा गर्मी होने के साथ ही murcury का गुरुत्वाकर्षण बल बहुत ही कम है। यह आकर्षक बल इतना कम है कि इसे महसूस करना भी मुश्किल है। इसलिए बुध का वातावरण और वायुमंडल लगभग ना के बराबर है। murcury पर ना तो बारिश होती है और ना ही जीवन संभव हो सकता है। यहाँ पर तापमान एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस से चार सौ तीस डिग्री सेल्सियस तक होता है। वातावरण यहाँ का कभी स्थिर नहीं रहता है, हमेशा बदलता रहता है। अब बात करते हैं बुध ग्रह की सतह की। How is the surface of Mercury? Mercury की सतह काफ़ी गर्म और सूखी है। यहाँ पर जल का नामो निशान नहीं है। देखने पर बुध भी चंद्रमा के जैसा ही लगता है। बुध की सतह पर कई किलोमीटर लंबे गड्ढे हैं। कहीं सतह मैदानी और तो कहीं सपाट तो कहीं ऊंची ऊंची चोटियां हैं। इन चोटियों की लंबाई तो कई सौ किलोमीटर दूर तक फैली हैं। बुध की ऊपरी सतह सौ से तीन सौ किलोमीटर तक मोटी है। वैज्ञानिकों द्वारा माना जाता है कि सौरमंडल के जन्म से पूर्व बुध किसी दूसरे भारी पिंड से टकराया होगा, जिससे उसकी बाहरी और बीच की परत को क्षति हुई है और एक बड़े कोर का निर्माण हुआ, जो उसके आयतन का बयालीस परसेंट हिस्सा घेरता है। बुध ग्रह के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में हम स्पष्ट जानकारी बताते हैं कि यहाँ का जो तापमान है वो एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस से चार सौ तीस डिग्री सेल्सियस रहता है। हालांकि बुध का तापमान स्थिर नहीं रहता है, क्योंकि बुध की कक्षा चपटी होने के कारण सूर्य से दूरी बढ़ती घटती रहती है, इसलिए बुध पर तापमान भी घटता बढ़ता रहता है। अब बात करते हैं पृथ्वी से कितना दूर है। murcury पृथ्वी से दूरी है जो एक सौ पचासी छब्बीस मिलियन किलोमीटर है। वहीं murcury की सूर्य से दूरी अड़सठ दशमलव चार सौ नौ मिलियन किलोमीटर है। बुध ग्रह को सूर्य की एक बार परिक्रमा करने में अट्ठासी दिन लगते हैं। इसका मतलब यह है कि murcury पर एक साल अट्ठासी दिन का होता है। बुध ग्रह सैंतालीस दशमलव सतासी किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से सूर्य की परिक्रमा करता है। murcury का जो क्षेत्रफल है सात दशमलव अड़तालीस करोड़ वर्ग किलोमीटर है। murcury का जो वजन है अन्य ग्रहों की तुलना में सबसे अधिक धात्विक प्रकृति वाला है। इसका वजन तीन दशमलव तीन हजार बाईस गुणित दस पर तेईस की पावर किलोग्राम है। murcury का जो पलायन वेग है वो है पृथ्वी के मुकाबले काफ़ी कम है। बुध का पलायन वेग चार दशमलव पच्चीस किलोमीटर प्रति सेकंड है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।